नमस्कार दोस्तों जैसा कि थम्बनेल में आप देख रहे हैं कि हम लोग आज बात करेंगे मार्च के माह में कोई रिजल्ट आएगा या रिजल्ट पर भी कोरोना का असर होगा मंडी पर से रिजल्ट एक मिस्ट्री बना हुआ है इस पर बात करेंगे लोवर टू काल के गर्थ में कहीं समा गया है देखते हैं क्या हो रहा है आयुग में इस पर बात करेंगे और लोवर पीशियस चोकी बहुत Jub掉 प्रिस्टीजियस जॉब है उसके रिजल्ट की बात करें हैं मार्च माम में क्या कोई रिजल्ट आएगा तो देखिए हमाई जानकारी के अनुसार मार्च महिने में कोई रिजल्ट आने वाला नहीं है कई जगा अफवा है कि लोवर PCS Pre 2019 का रिजल्ट मार्च के लास्ट तक आ जाएगा परन्तु ऐसा कोई अफडेट नहीं है हमारे पास अब भो सकता हमारा अफडेट गलत हो लेकिन जो जानकारी है वो आपको दे रहा हूं तो दोस्तों मंडी की बात करें तो मंडी का रिजल्ट आपका मार्च के अप्रेल में भी आने का कोई चांस नहीं है तो मंडी वाले कृपया अप्रेल के बाद ही सोचें अप्रेल तक भूल जाएं लोवर और लोवर टू इनकी बात करते हैं तो देखिए 10 अप्रेल से के आजपास लोवर 2019 का रिजल्ट आने की पूरी संभावना है और 15 अप्रेल तक पक्का आजाएगा अगर 10 अप्रेल के आजपास नहीं आता है तक 15 अप्रेल तक ये पक्का आजाएगा और लोवर के रिजल्ट अगर प्री का रिजल्ट आता है तो उसके एक हप्ते बाद लोवर टू के रिजल्ट आने का चांस है थोड़ा टेक्निकल इसमें फसा हुआ है लेकिन आयोग अब थोड़ा सा लेनियन्ट हो रहा है उसको साथ कॉमन कट आफ दे के जारी कर दे तो लोवर प्री कर रिजल टापकर 10 से 15 अप्रिल तक आ जाएगा लोवर टू का उसके एक हपते बाद आने का चांस है धन्यवाद चैनल को सब्सक्राइब कर ले एनी फर्दर अपडेट के लिए धन्यवाद नवस्कार